क्या गरवाले के लिए खेह रहे थे कि टीटी एन मनला की कह रहे थे कि टीटीएन के साथ ट्यूशन के साथ जो जो पने खेह डिया चुरूशन अलब तुम स्कूल भी जाते है ठीशन भी जाते हो और कोचिंग भी है कोचिंग के लिए जई लाइव डेली तो स्कूल प्लस ट्यूशन तो ट्यूशन जाने की ज़रूद गया है मुझे तो यह नहीं समझा है जब तुम यूट्यूब से पढ़ रहे हो तो ट्यूशन जाने की ज़रूद ही हटवा दो ही ट्यूशन में क्या अलग से कुछ करवाते हैं मेरे खाल से सबी बच्चों को एट लीस्ट गरवा ले नहीं नहीं तो मना लो उनको और उनको दिखा दो वीडियो हमारे वीडियो दिखा दो उनको खुद ही समझ में आ जाएगा कि वहाँ पर क्या कॉलिटी है इहां पर क्या कॉलिटी है तो ओबियसली में अलब स्कूल के साथ मैं तो ये भी बोलता हूँ इनफाक्ट बच्चों को कि स्कूल का जो टाइम है उसको भी मिनिमाइज करो स्कूल में भी अगर आपका स्पोर्ट्स का कुछ होता है और ये सब होता है कहीना कहीन तो सैक्रिफाइस करना ही पड़ेगा अगर आप कुछ अचीव करना चाहते हो तो फिर आप ये नहीं बोल सकते हैं सर मुझे स्कूल भी जाना है मेरी तो डान्स की क्लासेज भी होती है मैं तो स्विमिंग सीखने भी जाता हूं मेरे ना वो सिंगिंग कॉंपिटिशन भी चल रहे है मेरा ना ग्रूप डिबेट भी होता है हाँ ऐसे बहुत बच्चे देखे मैंने कहता सार मेरा स्कूल में डिबेट है ये का डिबेट करेगा तो IIT कैसे करेगा कोई एक चीज कर ले ये डिबेट कर ले ये IIT कर ले तो आपको मतलए है कि फोकस लूज नहीं करना है मतलए स्कूल में बहुत सारी एक्टिविटीज होती है सारी एक्टिविटीज तो आप स्किप नहीं कर सकते क्योंकि वो भी जरूरी है कुछ न कुछ तो जरूरी भी होता है बट सब कुछ आप नहीं कर सकते है ये भी एक fact है कि अगर आप 10 चीजों पर focus करोगे तो ultimately आप एक भी अच्छा से नहीं करवाओगे ना तो आपका ये अच्छा होगा ना तो आपका ये अच्छा होगा तो कुछ चीजों पर compromise करना ही पड़ेगा जो भी आपको एकदम बेकार लग रहा हो उसको skip करो न फिर स्कूल में 75% attendance है तो 75% रखो 25% क्यों रख रहे हो रखने की जुरद नहीं है जितना required है उतना करो जितना required नहीं है उसको skip करो ओके